जानवी और माया दोनों बहुत ही अच्छी सहेली थी। दोनों कॉलेज टाइम से साथ में थी, लेकिन दोनों की दोस्ती सगी बहनों से भी ज्यादा गहरी थी। वहीं दोनों का ससुराल भी एक ही शहर में था, जिससे माया का जानवी के घर आना जाना लगा रहता था। एक दिन सुबह जब जानवी सो के उठती है, ओह शिट, छह बजे उठना था और सात बज गए। अब तो चाय बनाने में लेट हो जाएगा और माँ जी सुनाना शुरू कर देंगी। उन्हें दवाई देनी थी सुबह की, बाबूजी के लिए नहाने का पानी गर्म करना था, इनको ऑफिस जाने में कुछ ही टाइम बाकी है, सब कुछ कैसे मैनेज करूंगी मैं। जानवी ये सब सोच ही रही थी कि तभी माया हाथ में चाय की ट्रे लेके कमरे में आती है।
ये ले चाय पी और टेंशन मत ले। <laughs> सब काम हो गया है, बस जीजू की टिफिन तैयार करनी बाकी है, वो भी आधा खाना तैयार है।
माया जानवी से बोले जा रही थी, बोले जा रही थी। वहीं जानवी माया को देखकर काफी हैरान थी। तू इतनी सुबह सुबह यहाँ कैसे, और सात बजे ही सारा काम हो गया?
हाँ तो कितना टाइम लगता है, सुबह पाँच बजे उठ के अपने घर का काम निपटा कर छः बजे यहाँ आ गई। ऐसे भी मेरे घर में ना सब अपना काम खुद से कर लेते, तो उतनी टेंशन की बात नहीं है। ले चल अब चाय पी और फ्रेश हो जा, तब तक नाश्ता भी तैयार हो जाएगा।
<laughs> यार कितनी सही दोस्त मिली है, कितनी केयर करती है मेरी, इतनी सुबह सुबह आके मेरे सारे काम भी कर दिए। Thank you, thank you God ji, इतनी केयरिंग फ्रेंड देने के लिए।
अरे क्या सोच रही है अब?
<laughs> कुछ नहीं यार, thank you इतनी जल्दी सब कुछ मैनेज करने के लिए। चल अब मैं नहा लेती हूँ। फिर जानवी चली जाती है और दोनों सहेलियां मिलकर सबको नाश्ता परोसती है। माया बेटा, नाश्ता तो बहुत स्वादिष्ट बनाया है।
सच में माया के हाथ में जादू है। जानवी मैडम तुम भी कुछ सीख लो। जीजू मैंने जानवी से ही सीखा है।
देख लिया। फिर सब हंसने लगते हैं और मजे से नाश्ता करते हैं। वहीं नाश्ते के बाद,
जानवी मेरी टिफिन।
हाँ जी अभी लाई।
जानवी ये इसमें नमक अपने अंदाज से डाल लेना, मुझे समझ में नहीं आ रहा था ना, टिफिन मैं दे आती हूँ।
ओके।
ये लो जीजू tiffin, take care. Thank you, bye Janvi.
कितनी अच्छी है माया, मेरी सगी साली से ज्यादा ख्याल तो ये रख रही है मेरा। वहीं माया अक्सर जानवी के घर जाया करती और घर में सबके काम में उनका हाथ बटाती और सबकी चहीती भी हो गई थी। ऐसे ही एक दिन माया बाजार से थैला भर के सब्जी लेकर आती है। अरे माया बेटा, ये क्या सब्जी इतनी सारी?
हाँ आंटी जी, मैं बाजार गई थी तो सोचा यहाँ के लिए भी सब्जी ले लेती हूँ।
अरे इसकी कोई जरूरत नहीं थी बेटा। कोई ना, अब ले आई है तो क्या कर सकते हैं, लेकिन ये रोज रोज ऐसा ना किया कर, अच्छा नहीं लगता माया।
ऐसा कुछ नहीं है, तू मेरी अच्छी दोस्त है ना, तेरे लिए इतना तो कर ही सकती हूँ।
<laughs> अच्छा चल, अब इसे फ्रिज में लगाने में हेल्प कर दी मेरी।
चल।
फिर दोनों हंसते हुए किचन में जाके काम करने लगती हैं। वहीं माया जानवी के ससुराल में एकदम एक बहू की तरह रहती है। वो जानवी के घर का सारा काम भी करती और उसके सास ससुर पति का ख्याल भी रखती। ऐसे ही एक शाम में सास बहुत देर से अलमारी में कुछ खोज रही थी।
माँ जी, कब से अलमारी में क्या ढूंढ रही हो आप और इतनी परेशान क्यों हो? बहू, मैंने ना मेरी सास से मिला हुआ कंगन सोनार को चमकाने के लिए दिया था और सोनार के यहाँ से आने के बाद वो मैंने पता नहीं कहाँ रख दिया, मिल ही नहीं रहा। मुझे ही बता दिए होते तो मैं रख देती, कम से कम परेशान तो नहीं होना पड़ता।
अरे आपको बताना था ना माँ जी, फालतू में परेशान हुए। वो आपकी तिजोरी के हिडन वाले पार्ट में रखा हुआ है।
ये सुनकर सास और जानवी दोनों शॉक्ड हो जाती हैं।
अरे उस दिन आंटी जी ने गहने रखकर मुझे बताया था कि बेटा कंगन इसमें रखा है, भूल जाओ तो याद दिला देना।
<laughs> ओके ओके, मतलब माँ जी आप याददाश्त वाली दवाई टाइम से नहीं ले रही हैं। तुझे लगता है कि ये हो सकता है जब तक माया इस घर में है? <laughs> बड़ी प्यारी बच्ची है।
अरे आंटी जी इतनी भी नहीं हूँ।
आंटी जी नहीं, मम्मी बोला कर, तू भी तो मेरी बेटी जैसी है ना।
ये सब देखकर जानवी को मन में जलन सी हुई, पर वो मन में ही बड़बड़ा कर रह गई। माँ जी ने आज तक मुझे बेटी जैसा नहीं कहा और माया मुझसे ज्यादा हो गई इनके लिए। शायद मैं गलत सोच रही हूँ, वो इतनी फैमिलियर होके भी तो रहती है ना सबके साथ, इसलिए बॉन्ड अच्छा हो गया है। और कुछ इस तरह जानवी खुद को ही समझाने में लग जाती है। फिर जानवी नॉर्मल होकर अपने काम में लगती है। वहीं अगले दिन सुबह फिर से माया जल्द ही जानवी के घर आ जाती है। जानवी किचन में पति के टिफिन के लिए आटा गूंथ रही थी, तभी यार जानवी मेरी शर्ट कहाँ है, मिल ही नहीं रही है।
अरे वहां देखो तो सही, पीली शर्ट रखी है, पहन लो।
अब मैं ये पीली शर्ट कहाँ ढूंढूं? ओह मिल गई, लेकिन ये क्या, इसकी तो बटन टूटी हुई है और दूसरी शर्ट प्रेस भी नहीं है। अरे क्या हुआ, आप परेशान दिख रहे हो? अरे बटन टूटी हुई है और दूसरी शर्ट भी नहीं है पहनने को। ऑफिस को भी लेट हो रहा है और जानवी किचन में हाथों में आटा लगाए बैठी है। <laughs> कोई बात नहीं, आप वरीड क्यों हो, लाओ मैं लगा देती हूँ बटन। फिर माया राघव की शर्ट में बटन लगाने लगती है, तभी जानवी वहां आ जाती है।
हाँ जी, मिल गई शर्ट?
हाँ मिल गई, बटन टूटी थी तो माया ने लगा दी।
अरे मुझे बुला लिया होता, इसे क्यों तकलीफ दी?
तुम्हारे हाथ में आटा लगा था ना, तो सोचा तुम्हें क्यों परेशान किया जाए, इसलिए।
<laughs> अच्छा किया। जानवी ऊपर से तो खुश होने की एक्टिंग कर रही थी, लेकिन अब उसे चीजें अजीब लगने लगी थी। माया अपने ससुराल की बहू कम और जानवी के ससुराल की बहू ज्यादा बनकर बैठी थी। जानवी के सारे काम अब वो करने लगी थी। घर के बारे में जानवी से ज्यादा अब माया को खबर रहती थी। मुझे लगता है मैं जरूरत से ज्यादा ही अपना दिमाग चला रही हूँ। माया बस मेरी अच्छी दोस्त होने के नाते मेरे लिए इतना करती है।
जानवी ये सब सोच रही थी कि तभी ससुर जी वहां आते हैं।
बहू, आज घर पर कुछ स्पेशल गेस्ट आ रहे हैं, खाना लाजवाब बनना चाहिए।
कौन आ रहा है पापा जी?
माया बेटा, मेरे दूर के बहन और बहनों ही आ रहे हैं। जानवी, अच्छे से तैयार होना बेटा, पहली बार मिलेंगी ना मेरी बहन तुमसे।
<laughs> ठीक है पापा जी। जिसके बाद जानवी घर में मेहमानों के आने की तैयारी करने लगती है। वहीं माया भी बड़े ही उत्साह से जानवी का हाथ बटा रही थी। माया, ये दो सीटी हो जाए ना तो गैस बंद कर देना, अब मैं कपड़े पहनकर तैयार हो जाती हूँ।
ठीक है। सुनना, तेरी वो गोल्डन वाली साड़ी मेरे लिए निकाल देना ना।
<laughs> वो क्यों?
अरे मेहमानों के सामने ऐसे काम वाली बाई की तरह रहूंगी तो अच्छा थोड़ी ना लगेगा तेरा।
अब, हाँ सही है, लेकिन गोल्डन वाली साड़ी तो मैं पहनने जा रही हूँ क्योंकि वही सबसे सुंदर साड़ी है मेरे पास। चल कोई ना, मैं दूसरी पहन लूंगी, वो तू पहन ले। फिर जानवी तैयार होने चली जाती है और किचन से फ्री होके माया भी बन ठन कर रेडी हो जाती है। वहीं कुछ ही समय में मेहमान भी घर आ जाते हैं, जहां जानवी और माया दोनों बुआ जी के पैर छूती हैं और बुआ जी कंफ्यूज हो जाती है कि बहू कौन है, इसलिए वो दोनों को आशीर्वाद दे देती है। आइए दीदी, जीजा अंदर आइए, अंदर आइए।
हम्म। बुआ जी बैठिए ना, मैं चाय नाश्ता लेकर आती हूँ आपके लिए। ठीक है बेटा, मुझे तो लगा ही था कि यही बहू होगी, वो शायद बहू की बहन या सहेली होगी।
जिसके बाद जानवी और माया किचन में जाके चाय नाश्ता लेकर आते हैं। इससे पहले कि जानवी कुछ बोले,
बुआ जी लीजिए नाश्ता कीजिए, आप दोनों को आने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई ना?
नहीं बेटा, हम आराम से आ गए।
जिसके बाद बुआ फूफा चाय नाश्ता करते हैं और कुछ देर बाद दोनों टेबल पर खाना लगा देती हैं। माया बढ़ चढ़कर मेहमानों के सामने आती, जिससे उन्हें लगता कि घर की बहू जानवी नहीं बल्कि माया है, और जाते समय वो माया को विदाई और मुख विदाई का शगुन भी देकर जाते हैं। ये देखकर जानवी को बहुत गुस्सा आता है।
बेटा बहुत अच्छा लगा तुमसे मिलकर, अब मैं चलती हूँ।
फिर बुआ फूफा चले जाते हैं। कोई ना बहू, गलती से बुआ ने माया को बहू समझ लिया, अब क्या कर सकते हैं, वैसे भी कौन सा वो रोज आने वाली है। जी कोई बात नहीं, ये तो वैसे ही ऑलमोस्ट घर की बहू बन चुकी है, अब कैसे भी करके इसे घर से भगाना ही होगा। जिसके बाद जानवी अगले दिन सुबह ही माया के घर से उसके कपड़े और बैग ले आती है।
जानवी, तू ये मेरा सामान यहाँ क्यों ले आई?
देख, तू तो हमेशा यहीं रहती है, तो सोचा तेरा सामान ही मंगवा देती हूँ। माया को जानवी की बात थोड़ी अटपटी लगती है, लेकिन वो कुछ नहीं कहती। वहीं अगले दिन फिर जानवी माया के घर से उसके अलमारी और फ्रिज मंगा लेती है।
जानवी, तूने मेरे घर से फ्रिज और अलमारी क्यों मंगाई?
अब तो तू इस घर की बहू बन गई है ना, इसलिए तेरा सामान यहाँ मंगा रही हूँ।
धत पागल, ऐसा मजाक कौन करता है?
माया को सच में लगता है कि जानवी मजाक कर रही है, लेकिन कहीं ना कहीं अब उसे डर लगने लगा था। अगले दिन जानवी माया के घर से उसका बेड, टीवी और बाकी का सामान भी मंगवा लेती है।
जानवी, ये सब क्या है? तू क्या करना चाहती है?
जैसे तुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा ना? हाँ, तू सारा दिन यहीं रहती है, अब तो तू इस घर की बहू बन गई है ना, इसलिए मैं तेरा सारा सामान मंगा रही हूँ। अब तू आराम से यहाँ रह, मैं अपना सामान ले जाती हूँ तेरे घर। ये सुनकर माया घबरा जाती है कि कहीं जानवी उसके ससुराल वालों को और पति को <laughs> पटा ना ले।
सॉरी जानवी, मैं समझ गई हूँ, मैं यहीं रह जाती हूँ अपने घर।
<laughs> जिसके बाद माया अपना सामान लेकर नौ दो ग्यारह हो जाती है। उदयपुर नाम के एक शहर में शर्मा परिवार रहता था। परिवार बेटे बहू से भरा पूरा था, पर सभी सास बहुओं की तरह इस घर में भी दिन रात सास बहू की तू तू मैं मैं चलती रहती थी।
अरे बहू, चाय लाएगी कि बाहर से मंगवा लूं?
अपनी सास की आवाज सुनकर रसोई से आवाज लगाती रश्मि कहती है,
एक बार मंगवा के देख लीजिए सासू माँ, पच गई तो कहिएगा।
ये कहकर रश्मि चाय लेकर अपनी सास के सामने रखते हुए कहती है, आपकी चाय सासू माँ, भैंस के दूध की। अब जब आप बाहर से चाय मंगवाई रही हैं तो उसे याद से भैंस के दूध की चाय मंगवाने के लिए कहिएगा, क्योंकि गाय की तो आपको पचेगी नहीं।
तू मुझे ताना दे रही है बहू, सब समझती हूँ मैं।
देखिए कितनी समझदार हैं आप, हैं? यही समझदारी आपके मायके वालों के सामने दिखाकर उन्हें वापस जाने भी बोल दिया कीजिए सासू माँ। एक साथ पंद्रह बीस लोग आ जाते हैं, खाना बना बनाकर मेरी कमर टूट जाती है।
और तेरे मायके वाले, अगली बार तेरा वो भतीजा अपनी रिमोट कंट्रोल कार की रिमोट छोड़कर मेरे टीवी का रिमोट ले गया था। जब आते हैं पूरा घर सर पर उठा लेते हैं, ऊपर से बिना बताए ही आ जाते हैं। अरे कम से कम मेरे मायके वाले आने से पहले खबर तो करते हैं।
अपनी सास की बातों का रश्मि के पास कोई जवाब नहीं था। वो बात घुमाते हुए कहती है, आप ही कहाँ बातों में लग गई सासू माँ, नाश्ता नहीं करेंगी क्या? मेरी माँ कहती है अगर भैंस हम्म, हम्म करे तो उसके मुंह में खाना डाल देना चाहिए।
अच्छा, ये बहू क्या बोल गई? भैंस खाना खाना तो मुझे दे रही थी वो। अरे बहू!
तभी दरवाजे पर दस्तक होती है।
तुम दोनों का ताना बाना खत्म हो गया हो तो दरवाजा भी खोल दो।
ससुर जी की आवाज सुनकर रश्मि जाकर दरवाजा खोलती है। अरे सासू माँ देखिए तो कौन आया है, आपके रिश्तेदार।
म-, म- मेरे रिश्तेदार? अरे बिना बताए कौन आ गया बहू?
पहचाना नहीं क्या समधन जी? मैं प्रमीला, शादी में मिले थे हम। अच्छा बातें ना बाद में करते हैं। जी आप अंदर आ जाइए, अपना ही घर है। गौतम अंदर आ जाओ, आंटी के पैर छुओ बेटा।
जीते रहो जीते रहो।
वो क्या है ना समधन जी, हम तो आपका घर ढूंढ ही नहीं पा रहे थे। हमें लगा कहीं हम गलत घर पर तो नहीं आ गए, किसी ने हमें नहीं पहचाना तो। पर आपकी बहू, वाह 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 वाह, क्या संस्कार है, फौरन हमें अंदर बुला कर ले आई।
<laughs> घर की ही बात है अंकल जी। एक्चुअली ना बाकी कमरे में एसी नहीं है। आप और आंटी जी सासू माँ के कमरे में ही शिफ्ट हो जाइए। सासू माँ मेरे साथ सोएंगी, ठीक है ना सासू माँ?
हाँ? अब हाँ बहू।
सुलेखा के रिश्तेदार उसी के कमरे में अपने सारे लगेज को रख देते हैं।
अरे बहू, मैं कौन से बाथरूम में नहाऊं?
सारा घर खुला है अंकल जी, जहाँ आपको ठीक लगे नहा लीजिए। वैसे सासू माँ का बाथरूम है, सेपरेट बाथरूम है, बिल्कुल साफ सुथरा, बॉडी वॉश भी है उसमें, और वो भी इम्पोर्टेड। हाँ जी हाँ जी, समधन जी का ही तो घर है, जाइए उन्हीं के बाथरूम में नहाइए। वो क्या है ना बहू, साबुन से तो ये नहाते भी नहीं, बॉडी वॉश ही ढूंढ रहे थे। <laughs> अच्छा अच्छा। बादल को बिल्कुल भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम यूज करना नहीं आता था। वो सुलेखा के बाथरूम के गीजर को जला देता है। बाथरूम से आते धुएं को देखकर सभी वहां भागते हैं।
अरे मेरा गीजर!
कोई बात नहीं मम्मी जी, होता है होता है। अंकल जी ठीक है, वो मैटर करता है। आप लोग बैठिए, मैं खाने की तैयारियां करती हूँ। अब जैसा भी स्वाद रहे खा लीजिएगा। <laughs> सासू माँ जैसा तो बना नहीं पाऊंगी मैं। हम आए ही कितने दिन के लिए हैं। अरे समधन जी ही बना देगी खाना, क्यों है ना समधन जी? प्रमीला की बात पर रश्मि फुसफुसाती हुई अपनी सास से कहती है, दीदी के घर के रिश्तेदार हैं सासू माँ, खातिरदारी तो करनी होगी ना। कहीं ये लोग रूठ गए तो दीदी की सास को कंप्लेन ना कर दे।
मेरी बेटी के ससुराल की बात है, मैं बनाती हूँ खाना।
बेचारी सुलेखा आए रिश्तेदारों को अपनी बेटी की ससुराल का मानकर सारा खाना खुद बनाती है। सभी खाना खाने टेबल पर बैठते हैं।
बहन जी, वैसे हम किस शादी में मिले थे?
अरे वो पंचवटी में, भूल गई क्या आप? उम्र हो गई ना। अरे वो वरमाला में लड़की के पैर में मोच आ गई थी। शादी में तो मेरे पैर में मोच आई थी। हे भगवान, मतलब ये दीदी नहीं मेरी शादी की बात कर रहे हैं। न जाने कौन है ये लोग, बात बदलना होगा। क्या सासू माँ आप भी ना, ये क्या बातों में लग गई। चलिए खाना खाइए, चलिए। सभी मिलकर खाना खाते हैं। तभी बादल की फाट की आवाज आती है। ऐसी आवाज मानो बंदूक की गोली निकली हो। सुनकर सुलेखा घबरा जाती है।
अ,
खाना जरा भारी था ना।
इनको गैस हो ही जाती है। हाजमा की गोली होगी क्या?
कमरे में ही है, ले लीजिएगा।
खाना खाकर प्रमिला आराम से सोफे पर लेटकर टीवी देखने लगती है।
<laughs> मजा आ गया समधन जी, आप भी बैठिए ना।
<laughs> बेचारी सुलेखा जाकर अपने बिन बुलाए मेहमान के बगल में बैठ जाती है। टीवी देखकर प्रमिला हंसती जाती है और सुलेखा के पीठ पर हाथ मारती जाती है।
मैं चलती हूँ बहन जी, आप देखिए टीवी। कुछ देर और यहाँ बैठी तो ये तो मेरे पीठ में ही छेद कर देगी।
तभी वहां गौतम आता है और अपनी माँ से कहता है,
मम्मी, वो भाभी बैंगन निकाल रही है, लगता है रात के खाने में वही बनाने वाली है। तुम जानती हो ना बैंगन मुझे पसंद नहीं।
अच्छा अच्छा रुक तू, मैं बात करती हूँ। अरे सुलेखा जी, मेरा बेटा ना बैंगन नहीं खाता, तो रात को कुछ और देखिए।
मतलब आज रात आप यहीं रहने वाली हैं? मेरा मतलब है आप कुछ काम से आई थी ना, वो काम ना रह जाए।
बहुत अच्छी खातिर की है आपने हमारी, जाने का तो मन ही नहीं कर रहा। वो ना हम यहाँ गौतम के लिए लड़की देखने आए थे। मैं तो सोच रही हूँ कि होटल में लड़की वालों को बुलाने से अच्छा है कि यहीं इंतजाम कर ले। क्यों बहू?
प्रमिला, बादल और गौतम मिलकर एक अच्छी खासी लंबी लिस्ट तैयार कर लेते हैं और रश्मि को पकड़ा देते हैं।
यहाँ की फेमस मिठाई, नाश्ता और भी कुछ लिस्ट में छुट गया हो तो वो भी मंगवा लेना बहू। बस मेरे बेटे का रिश्ता पक्का हो जाए। तीस साल का घोड़ा हो गया है, पता नहीं क्या नजर लगी है, सभी रिश्ते कट जाते हैं।
तभी फोन की घंटी बजती है। सुलेखा फोन उठाती है।
अरे रिया तू, अरे ये तेरे ससुराल के कुछ रिश्तेदार मेरे यहाँ आए हुए हैं, प्रमीला, बादल।
पर मेरे तो ऐसे कोई रिश्तेदार ही नहीं है mummy, I am damn sure.
तब कौन है ये?
तभी दरवाजे पर रश्मि के मायके वाले पहुंचते हैं, जिसे देखकर प्रमिला कहती है,
भाभी आप?
अरे आप लोग यहाँ कैसे पहुंच गए?
ये आपके रिश्तेदार हैं समधन जी।
अब हमारा घर तो एक ही मोहल्ले में है। समधन जी, ये मेरे दूर की मामी के बुआ की बहू है। अपने बेटे का रिश्ता देखने यहाँ आई थी। रश्मि की शादी में आई थी, तो शायद इसलिए आपने पहचाना नहीं होगा।
पर इन्होंने तो मुझे अच्छे से पहचान लिया।
अरे मम्मी अब चलो ना यहाँ से, कहीं ये लोग हमें धक्के देकर ना निकाल दें।
अब हाँ, हम चलते हैं जी।
सीमा के साथ उसके रिश्तेदार चले जाते हैं। गुस्से में अपनी बहू को देखते हुए सुलेखा कहती है,
ये तेरे रिश्तेदार निकले बहू।
रश्मि फौरन रसोई में भाग जाती है।